Praise the name of the Lord. Hallelujah. Shalom. Greetings in Jesus' marvelous name. Hallelujah. भाई और बहनों, <clears throat> आज फसह का पर्व शुरू हो रहा है, पास ओवर, जिसे हम हिब्रू भाषा में पीशाक बोलते हैं। भाई और बहनों, वो पर्व आज शुरू हो रहा है। हालेलुया। जैसा मैंने आपको इन्फॉर्म किया था, <clears throat> ये पर्व पूरे सात दिन तक चलता है। ट्वेंटी फर्स्ट इवनिंग या ट्वेंटी सेकंड तक ये पर्व कंज्यूमेट होगा। <clears throat> हालेलुया। आप में से जो जो लोग उपवास रख सकते हैं इस पर्व के दौरान, मुझे उपवास में ज्वाइन कर सकते हैं। अगर <clears throat> आप में से कुछ लोग एक मील, दो मील स्किप करना चाहते हैं, वो भी ऐसा कर सकते हैं। ये जो पर्व है, <clears throat> ये हेवनली विंडोज़ हैं जो यहोवा परमेश्वर खोलता है अपने <clears throat> लोगों से भेंट करने के लिए, अपने लोगों की ज़िंदगी में अद्भुत काम करने के लिए। <clears throat> प्रेरित पौलुस बताता है कुरिन्थियों की कलीसिया को that Christ is our Passover. मसीह हमारा फसह है। प्रभु यीशु मसीह फसह का कामिल सिद्ध मेमना, जो आपके और मेरे लिए क्रूस की यज्ञवेदी पे घात किया गया। हालेलुया। तो आज से हम उपवास में ठहरेंगे और दिन में दो या तीन बार भी हम संगति करेंगे। तो मैं आपके लिए <clears throat> टेक्स्ट पढ़ता हूँ। <clears throat> निर्गमन की पुस्तक, जिसे हम पंजाबी में कूच की किताब कहते हैं और इंग्लिश में हम कहते हैं एक्सोडस। <clears throat> सुनिए। The Lord said to Moses and Aaron in the land of Egypt, this month shall be for you the beginning of month. It shall be the first month of the year for you. Tell all the congregation of Israel that on the tenth day of this month, every man shall take a lamb according to the father's house, a lamb for each household.
परमेश्वर ने अपने दास मूसा से कहा, ये महीना साल का आरंभ है। <clears throat> ये जो महीना है फसा, फसा जो भाई और बहनों 22 तारीख को है, उससे 14 दिन पीछे चले जाइए तो आपको नया साल मिलेगा। फसा इस साल के चौदहवें दिन जो कैलेंडर परमेश्वर ने इसराइलियों को दिया, उस कैलेंडर के मुआफिक जब पूरा चाँद होगा इस महीने में, फुल मून, चौदहवां दिन चाँद का, तब फसा का मेमना कुर्बान होगा। और जब दसवां दिन होगा तब फसा के मेमने को लोग अपने घर में लाएँगे। आपको मालूम खुदावंद यीशु मसीह परमेश्वर का मेमना है जो जगत के पाप को उठा के लिए जाता है। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह एग्जैक्टली दसवें दिन, जब दसवें दिन का चाँद था, तो खुदावंद यीशु मसीह गधी के बच्चे पे बैठ के यरूशलेम में प्रवेश करते हैं और यहूदी लोग यीशु मसीह को ग्रहण करते हैं। यहूदी लोग यीशु मसीह को ग्रहण करते हैं, खजूर की टहनियाँ बिछा के, अपने वस्त्र बिछा के उसे अपने घर में लेते हैं, क्योंकि दसवें दिन ये जो मेमना है ये घर में ले लिया जाएगा दसवें दिन, और चार दिन घर में रहेगा। चौदहवीं का जब चाँद होगा तो ये मेमना जो है वध किया जाएगा। हालेलुया। और ये महीना बहुत महत्वपूर्ण महीना है। फसाह से चौदह दिन पीछे हमारा नया साल शुरू हो गया, स्पिरिचुअल न्यू ईयर जो प्रभु ने कहा है। जो सिविल न्यू ईयर है जूइश लोगों के कैलेंडर का वो अलग है, उसकी कोई बात नहीं हम कर रहे। लेकिन ये अबीब का महीना परमेश्वर का कैलेंडर जो है उसके मुआफिक ये बहुत ही महत्वपूर्ण समय है। तो इन दिनों में परमेश्वर की हजूरी में ठहरिए। दसवें दिन उन्होंने मेमने को ग्रहण कर लिया इसराइलियों ने। हालेलुया। लेकिन उन्होंने फसाह के दिन वो मेमना बेच दिया गया तीस चांदी के सिक्कों में, बिट्रे कर दिया गया। वो परमेश्वर का बर्रा, हालेलुया, हालेलुया, आपके और मेरे लिए फसाह के दिन पीशाक। बहुत गहरी बातें आज हम करेंगे। एक सेशन करूँगा मैं टेन ओ क्लॉक के करीब, टेन या टेन थर्टी, जिसमें हम ये गहरी बातें शेयर करेंगे।
ये मेमना जो है भाई और बहनों, इसको इसराइलियों ने भून के खाया। परमेश्वर ने इसराइलियों को कहा, उस मेमने को लेना, चौदहवें दिन उसका वध करना, उसका लहू घर के बाहर लगा देना, ऐसे यूँ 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 और यूँ। ये है ताव का निशान। यीशु मसीह है अलिफ एंड ताब। देखिए इधर निशान लगाता है परमेश्वर हमारे, ऐसे ऐसे, एस, ऐसे ऐसे ऐसे। ये ताब का निशान है और ये अलिफ है। अलिफ एंड ताब खुदावंद यीशु मसीह है। ये है सील जो परमेश्वर लगाता है अपने लोगों के ऊपर। ये ताब की सील। इसराइलियों ने अपने घर की चौखट पे ऐसे लहू लगाया, ऐसे लहू लगाया, ऐसे लहू लगाया। <clears throat> उस रात मौत का दूत, यहूदी लोग उस दूत का नाम बताते हैं मास्तेमा, वो निकला। वो दूत कुछ भी नहीं देखता सिवाय लहू के, सिवाय लहू के उसने कुछ नहीं देखा। जिस घर की चौखट पे ऐसे यूँ यूँ और यूँ ताब का चिन्ह था, लहू का खून लगा था मेमने का, उस घर को उस मौत के दूत ने छोड़ दिया। उसे कहते हैं पीशाक। पीशाक का मतलब बाईपास कर गया, जंप मार के ऊपर से निकल गया। दूत उस घर के ऊपर से कूद के दूसरे घर में चला गया। उस दूत ने फसह के दिन भाई और बहनों ये नहीं देखा कि घर के बाहर नेम प्लेट पे लिखा है रब्बी योहानन, रब्बी बेन यहूदा, या रेवरेंड डॉक्टर फलाना फलाना, या बिशप डॉक्टर फलाना फलाना, या pope overarching bishop, his holiness, <clears throat> right reverend, left reverend, ऐसे लगी नेम प्लेट नहीं देखी दूत ने, केवल लहू देखा। इधर लहू, इधर ये जो है ना दिल की चौखट, इधर लहू चाहिए। आप कहें मैं रेवरेंड डॉक्टर फलाना ढिमका हूँ, ये नहीं चलेगा। केवल लहू देखा जाएगा। यीशु मसीह के लहू में आप ढके हैं या नहीं? <clears throat> क्या शर्त है? पहला यूहन्ना एक के साथ में वहाँ लिखा है, अगर हम ज्योति में चले, if we walk in the light, ज्योति, अगर हम ज्योति में चले। आपको मालूम ज्योति क्या है?
ये कलाम है ज्योति। 119 भजन की 105 आयत। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरे राहों के लिए ज्योति है। अगर ये आपके अंदर जल रही है कलाम की ज्योति, हालेलुया, वचन की ज्योत अगर आपके अंदर जल जल रही है, इसे लिखा है दीपक, यहोवा का दीपक। हालेलुया। अगर ये कलाम आपके अंदर जल रहा है, मैं एक वचन पढ़ दूं आपके लिए, नीति वचन छह का तेईस, सुन लीजिए। For the commandment is lamp. Commandment के लिए हिब्रू वर्ड है मिसबा, आज्ञा, इस कलाम की आज्ञा, इस वचन के अंदर दी गई आज्ञाओं के अनुसार आप जीवन जीते हैं। लिखा है for the commandment is a lamp. ये कलाम जो है इसकी आज्ञाएं आपके अंदर एक चिराग बनती हैं, दीपक बन के जलती हैं। And the teaching a light, और जो आप शिक्षा लेते हो, सच्ची और खरी शिक्षा, परमेश्वर के सच्चे और खरे दासों से, ठगों से नहीं, सच्चे खरे दासों से, जो परमेश्वर के कलाम की शिक्षा लेते हो, वो एक रोशनी है आपके अंदर। And the reproof of discipline are the way of life. जब धर्मी लोग आपको ताड़ते हैं कलाम से, आपकी भर्त्सना करते हैं, आपके बुरे मार्गों को उजागर करते हैं, आपको कलाम का डंडा लगाते हैं ताकि आपका जीवन बच जाए, आप अनुशासन में आए, आत्मिक अनुशासन में, तो वो क्या है लिखा यहां पे, reproof of discipline are the way of life, जीवन का राह है। आज लोग परमेश्वर के कलाम का डंडा नहीं लेना चाहते। वचन में लिखा है परमेश्वर का कलाम हथौड़े की मानंद है जो चट्टानों को तोड़ता है। वचन में लिखा है परमेश्वर का कलाम अग्नि की मानंद है जो पाप की गंदगी को जलाता है। वचन में लिखा है परमेश्वर का कलाम मेघों की तरह, वर्षा की तरह बरसता है जो हमें धोता है। हालेलुया। परमेश्वर का कलाम ज्योति की तरह हमारे मार्गों को प्रशस्त करता है। परमेश्वर का कलाम प्रेरित पौलुस लिखता है, ये जो पवित्र शास्त्र है पवित्र आत्मा की प्रेरणा से रचा गया है, ये हमें सिखाने के लिए, ताड़ना करने के लिए। ताड़ना नहीं है, बरकतों की दुकानें खोली हैं बस। आपको ये देने जा रहा है, रियल एस्टेट मिलने जा रही है, जमीन, बंगला, गाड़ी, वीजे लगने जा रहे हैं, आपके काम करने आया यीशु मसीह। ਅੱਜ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਹੋਣਗੇ, बस ये है।
और वचन नहीं है कुछ भी, सुन लीजिए आप। ये वचन सिखाने के लिए प्रेरित पौलुस लिखता है, all the scripture is given by the inspiration of the Holy Spirit. Timotheus को पत्री लिख के कहता है, सारा कलाम परमेश्वर की आत्मा की प्रेरणा से रचा गया है। ग्रीक वर्ड है थियोस नस्टस। परमेश्वर की आत्मा से रचा गया के लिए शब्द है थियोस नस्टस। थियोस का मतलब परमेश्वर ग्रीक में, नस्टस का मतलब नथनों से निकला श्वास। परमेश्वर के यहाँ से जो सांस निकला उसने कलाम रचा है, ये जिंदा कलाम। और <clears throat> ये सिखाने के लिए, ताड़ना देने के लिए, हमें रिप्रूफ करने के लिए, हमारी कमियाँ घटियाँ निकालने के लिए और मसीह में हमें फलवंत करने के लिए ये गुणकारी है। हालेलुया। तो भाई और बहनों, अगर हम ज्योति में चलें जैसे वो भी ज्योति है, तब तब कंडीशन है, if we walk in the light, if we walk in the commandments, अगर इन आज्ञाओं के अनुसार हम जीते हैं, if we walk in the light. रोशनी क्या है? कलाम। कलाम परमेश्वर की आज्ञाएँ, परमेश्वर की विधियाँ, परमेश्वर के न्याय, अगर इनके अनुसार आपका जीवन है तो आप ज्योति में चल रहे हैं। तो पहला यूहन्ना एक की सात कह रही है, तब उसके पुत्र यीशु का लहू आपको शुद्ध कर रहा है। बहुत से मसीह लोगों के जीवन में यीशु मसीह का खून काम नहीं कर रहा, क्योंकि वो लोग परमेश्वर के कलाम की ज्योति में नहीं चल रहे। आप सौ बोलते रहो यीशु के लहू की जय, आप हजार बार कहते रहो लहू, अगर आप उसकी आज्ञाओं के अनुसार नहीं चलेंगे तो यीशु का खून काम नहीं करेगा। <clears throat> ये जो कलाम है और यीशु मसीह का लहू और पवित्र आत्मा, तीनों आपस में मिलके काम करते हैं। हालेलुया। तीनों जिंदा हैं, कलाम जिंदा है, यीशु का लहू जिंदा है, पवित्र आत्मा जीवित आत्मा है, महाप्रतापी परमेश्वर का आत्मा है। तीनों मिलके काम करते हैं। <clears throat> आपको मालूम, जब आपके जीवन पे यीशु का लहू है, यीशु का लहू पवित्र आत्मा को निमंत्रण देता है। पवित्र आत्मा केवल, आपको मालूम कहाँ उतरता है? यहाँ पे लहू होता था, ये मर्सी सीट है, ये आर्क ऑफ the covenant है, यहाँ पे लहू है, निर्दोष लहू। इस लहू के ऊपर जलाल के बादल के बीच में होके यहोवा परमेश्वर उतरता था, यहाँ ठहरता था। ये करूबों के जो पंख है ना, ये आपस में ऐसे यूँ मिलते थे, ये यूँ आपस में मिलते थे करूबों के पंख, इनके बीच में यहोवा का जलाल उतरता था। करूबों के पंखों के बीच में यहोवा का जलाल वास करता था।
प्रभु ने पाँच बार कहा मूसा से, मूसा की पाँच पुस्तकों में, कि प्रभु ने कहा यहाँ मैं तुझे मिलूँगा। पुराने नियम में परमेश्वर से मिलने की कोई और जगह नहीं थी। इधर लहू के ऊपर यहोवा आके अपना सिंहासन लगाता था। ये यहोवा का तख्त है। अब ये इधर होना चाहिए, इधर, यहाँ। हालेलुया। तो यीशु का लहू पवित्र आत्मा को बुलाता है। पवित्र आत्मा बगैर यीशु के लहू के कभी उतर नहीं सकता। जहाँ यीशु का लहू नहीं, वहाँ पवित्र आत्मा नहीं। जहाँ पवित्र आत्मा नहीं, वहाँ परमेश्वर का कलाम नहीं। आपको मालूम उत्पत्ति की पुस्तक पहले अध्याय के दो वचन में लिखा है, परमेश्वर का आत्मा पानियों पे ऐसे मंडला रहा था, ब्रूड कर रहा था जैसे मुर्गी अंडों को सेती है। पवित्र आत्मा ऐसे मंडला रहा था पानियों के ऊपर। तीसरे वचन में लिखा, तब यहोवा ने कहा, तब यहोवा ने अपने मुँह से कलाम भेजा। पहले पवित्र आत्मा उतरा है, फिर यहोवा का कलाम आया है। हालेलुया। और प्रभु ने कहा रोशनी हो जाए। आपको मालूम है रोशनी कौन सी रोशनी है? अभी सूर्य चाँद नहीं बने हैं, सूर्य चाँद तारे नहीं बने। ये रोशनी कौन सी रोशनी है? ये रोशनी प्रकाशित वाक्य तेरह का आठ, परमेश्वर का मेमना जो सृष्टि के पहले से वध किया गया, उस मेमने के लहू में है ये रोशनी। आपको मालूम विज्ञान क्या कहता है? इंसान हमारे शरीर के अंदर जो लहू है, विज्ञान बताता है हमारे लहू के अंदर कंजील्ड लाइट है। हमारे ब्लड के अंदर फोटॉन्स भाग रहे हैं जो रोशनी से भरे हैं। यीशु का लहू पारलौकिक लहू है, यीशु का लहू स्वर्गीय लहू है। यीशु का लहू प्रेरितों के काम बीस के अट्ठाईस में लिखा है, यहोवा का लहू है और वो लहू ज्योति से भरा है, रोशनी से भरा है। वही रोशनी ये कलाम में है। तो भाई और बहनों, उस मौत के दूत ने केवल खून देखा, ये नहीं देखा कि बाहर नेम प्लेट पे लिखा रेवरेंड डॉक्टर फलाना ढिमका, बिशप साहब, आर्च बिशप साहब, चीफ पास्टर। ये लोगों ने बनाए हैं पद, अपने लिए खुद बना लिए। पापा, पापा, daddy, major prophet, minor prophet, ये कुछ भी नहीं है। ये इंसान के हृदय की लालसा है अपने आप को बड़ा बनाने के लिए। इधर देखिए, परमेश्वर ने जिन संतों को बुलाया, नबियों को बुलाया, परमेश्वर ने कहा मैंने तुझे नबी चुना है। वो परमेश्वर के आगे हाथ जोड़ के कहते थे, प्रभु मैं इस लायक नहीं हूँ। जिर्मिया परमेश्वर से विवाद करके कहता है, मैं हूँ क्या प्रभु? प्रभु कहता है, मैंने तुझे तेरी माँ के पेट में आने से पहले चुन लिया है और तुझे नबी बना दिया है।
मूसा कहता प्रभु मैं तो बोल भी नहीं सकता, मैं हकलाता हूं। जितने परमेश्वर के संत हैं, किसने अपने नाम के आगे प्रॉफिट लगाया, ओवर आर्चिंग बिशप लगाया, मेजर माइनर प्रॉफिट लगाया, पापा डैडी अपने नाम के आगे लगाया? बताइए, दिखाइए इस कलाम में से। वो तो अपने आप को खाली करते थे प्रभु के आगे, प्रभु को बोलते थे हम कुछ भी नहीं है प्रभु, तू सर्वस्व है। तो इस फसह के पर्व पे मेरे संग जुड़े सात दिन के उपवास में। जीवन में से बंधन तोड़ेगा यहोवा का शाश्वत आत्मा। हम मेमने के लहू पे, मेमने की महान कुर्बानी पे, उसके महायज्ञ पे मनन करेंगे सात दिन। आज मैं दोपहर को <clears throat> अराउंड टेन थर्टी देखूंगा, एक सभा करते हैं जिसमें फसह की पहली मीटिंग करेंगे। हम फसह का पूरा पर्व मनाएंगे और यहोवा परमेश्वर आपको चंगा करेगा, यहोवा परमेश्वर आपके बंधन तोड़ेगा, यहोवा परमेश्वर आपको फाइनेंशियली ब्लेस करेगा, यहोवा परमेश्वर आपके जीवन में उतरेगा और अद्भुत काम करेगा। प्रभु आप सबको बहुत आशीष दे। I will touch base with you later. आज साढ़े दस बजे फसह का पहला संदेश लेके मैं आपके साथ शामिल हो जाऊंगा। गॉड ब्लेस you. सबको जय मसीह।